एक मैच का कुल आदा घंटा चलता है आदा घंटे का मतलब हाफ एनार मैच के समय का एक बटे दस भाग तो मैच का समय तो अभी दिया है यह उन्होंने आदा घंटा है तो इस आदे घंटे का एक बटे दस भाग टाइम आउट में चला जाता है यह time out कितने minute का होता है तो यह हमने बताना है कि जो time out है वो कितने minute का है time out उन्होंने भिल्ण में दे रखा है एक बटे दर सामने उसको minute में बताना है a match last for half an hour तो कोई match है वो क्या है half an hour में खतम होता है half an hour तक चलता है one ten of the match time is taken up for time out तो जो total match का time था half an hour उसका one upon ले 10 part तो हमने बताना है कि यह time out कि ितने minute में खतम हो रहे है तो चलो start करते है तो जो match का पुरा time है मेज का पूरा time कितना था आदा गंटा, half an hour था ये जो half an hour है अब हमने, उन्होंने हमसे यहाँ पर क्या किया है minutes में answer पूछा है तो ये जो half hour है, इसको मैं क्या कर दूँगा minute में change कर दूँगा तो hour को minute में change करने के लिए हम क्या करते हैं, 60 से multiply करते हैं तो 2 से 60, 30 times कटेगा तो ये 30 minute हो लिया तो जो match है पूरा का पूरा 30 minute के लिए चलता है अब इस 30 minute में से कुछ time out में time लिया जाता है अब वो time out में कितना time लिया जा रहा है वन टैंथ, इसका ये जो 30 minute है, इसका वन टैंथ, तो जो answer रहेगा यहाँ पे, हम क्या कर देंगे कि जो 30 minute है इसका 1 upon में 10 part निकाल देंगे ये 0 से ये 0 cancel हो जाएगा 1 into 3 कितना बन जाएगा 3 minute तो जो 3 minute है वो किस में जा रहे हैं time out में जा रहे हैं और यही उन्होंने हमसे निकालने के लिए बोला था कि time out में कितना time लग रहा है तो 3 minutes ऐसा option हमारे पास option B है तो option B को यहां पर टिक कर देंगे